नमस्ते, आपकी सर्फेस पर जेम्स नैच्रल वूड मोजेक्स बिठाने की संक्षिप्थ प्रस्तुती में आपका स्वागत है। आए, इसकी हम समिक्षा करें। तैयारी और सर्फेस का निरिक्षन सबसे पहले, जिस सर्फेस पर हम जेम्स बिठाना चाते हैं, उसमें नमी यानि मोईस्चर है की नहीं, इसकी हम जांच करेंगे। इसके साथ हमें ये तैय करना होगा कि सर्फेस ठीक तरीके से लेवल की गई है। गुमावदार यानि करवेचर वाली सर्फेस के लिए मोजेक्स के लचीलेपन यानि फ्लेक्सिबिलिटी और जिस वरूप यानि प्रोफाइल में वो बिठाना है, उसका ध्यान रखना ज़र ज़रूरी है। ग्लू लगाना सही सर्फेस ठै हो जाने के बाद आये हम P.V.A.C. ग्लू का एक सरीखा कोट लगाते हैं। मोजेक्स बिठाना ग्लू लगाने के बाद, अब हम Spacer की मदब से एक सरीखे Grooving पर मोजेक्स बिठाते हैं किन्तु मोजेक्स बिठाते समय ये तै कर लेना ज़रूरी है कि पूरा ग्लू सुखने से पहले हमें मोजेक्स बिठाने हैं इससे मोजेक्स अच्छे से चिपकने में आसानी होती है और ज़रूरी पढ़ने पर मोजेक्स का मामूली एज़स्ट्मेंट कर सकते हैं। दबाफ, प्रेशर देना एक बार मोजेक्स सही तरीके बैट जाए, बाद में हमें उस पर तब तक एक सरीखा प्रेशर देना पड़ेगा, जब तक ग्लू पूरी तरह सुख नहीं जाता। लैकर का प्रथम कोट लगाना सर्फेस पर मोजेक्स अच्छे से चिपक गए, ये तई हो जाने के बाद हम लैकर का प्रथम कोट लगाते हैं। इपोक्सी ग्राउट भरना लैकर सुख जाने के बाद हम ग्रूव में स्टैंडर्ड इपोक्सी ग्राउट हाथों से भरते हैं। भरने के बाद, grout hard हो जाने से पहले, surface पर जो फैला हुआ grout है, वो हमें तुरंथ निकाल देना है. लैकर का आखरी coat लगाना Grout hard हो जाने के बाद, हम लैकर का आखरी coat लगाते हैं. लैकर सूखने पर हमारे पास gem surface तयार है. अब ये तो एकदम आसान था, है ना? कि पक्राद का इनुरं भी का लगाने प्रिष फैला है कर दो है, ये देगर आ seulement लोगाते हैं. वो स्थर ढखरी तो ंखरी से घंज लगान दो कर दो.